Hello friends, welcome to LK ACADEMY. I am Akash Mehta. आज हम डिस्कस करेंगे बजट फाइनेंशियल ईयर 2023-24 का, बराबर ना। कौन से नंबर का बजट है फ्रेंड्स ये? नाइन्टी थर्ड union budget, बराबर ना, उसके बारे में बात करते हैं। यस, तो बजट पढ़ने से पहले बजट क्या होता है उसके बारे में देखते हैं, बराबर ना। तो budget is an annual financial statement of estimated receipts and expenditure of the government in a financial year. देखो, इकोनॉमिकल लैंग्वेज के अंदर जो इनकम होती है उसको बोलते हैं रिसीप्ट्स, बराबर ना, राइट। तो गवर्नमेंट की जो आने वाले फाइनेंशियल ईयर के अंदर जो उसकी इनकम होने वाली है और जो उसका खर्चा होने वाला है उसका एक एस्टिमेशन होता है, और इस एस्टिमेशन को एक प्रॉपर तरीके से दिखाए जाने वाला इंस्ट्रूमेंट बजट कहलाया जाता है, बराबर ना। तो यहाँ पे बजट 2023-24 मतलब फाइनेंशियल 2023-24 के अंदर गवर्नमेंट कहाँ कहाँ से इनकम जनरेट करेगा और गवर्नमेंट का खर्चा कहाँ कहाँ पे होने वाला है, इसके बारे में यहाँ पे बात की गई है। और ये कौन से नंबर का बजट है? नाइन्टी थर्ड नंबर का, राइट, ओके, यस। अगर मैं अमृतकाल की बात करूँ तो अमृतकाल कौन सा टाइम पीरियड है? 2022 से लेके 15 अगस्त 2022 से लेके 15 अगस्त 2047, ये अमृतकाल है। आज़ादी के सेवेंटी सिक्स ईयर से 100 साल तक का जो समय है उसको अमृतकाल कहा गया है, बराबर ना। तो ये अमृतकाल का पहला बजट है। ये जो बजट है नाइन्टी थर्ड union budget, वो अमृतकाल का पहला बजट है, राइट। और ये भारत का थर्ड पेपरलेस बजट है, राइट। तो ये जो पेपरलेस बजट है वो, अ, मेड इन इंडिया टैबलेट के अंदर प्रेजेंट किया जाता है, बराबर ना। पहले बजट को बही खाता के अंदर, अ, प्रेजेंट किया जाता था, अभी टैबलेट के अंदर उसको प्रेजेंट किया जाता है, बराबर ना। तो ये भारत का थर्ड पेपरलेस बजट है और अमृतकाल का पहला बजट है, बराबर, वो ध्यान में रखना है। ओके ओके, बजट कौन प्रिपेयर करता है? फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारामन वो बजट को प्रेजेंट करती है पार्लियामेंट के अंदर, लेकिन प्रिपेयर कौन करता है? तो बजट को प्रिपेयर करने के लिए उसका जो काम है वो एक डिपार्टमेंट को दिया गया है, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स। और ये डिपार्टमेंट कौन से मिनिस्ट्री के अंडर में काम करता है? फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंडर में काम करता है, बराबर। ओके, तो ये जो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स है उसका, उसको और भी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, वो, वो फिस्कल पॉलिसी भी बनाती है, राइट। उसके अलावा वो स्टेट, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट का तो Union Budget बनाती ही बनाती है, उसके अलावा जो यूनियन टेरिटरीज है विदाउट लेजिस्लेचर उसका भी बजट बनाती है, राइट। और ये department budget for the states under the president rule इसका भी बजट बनाती है, बराबर ना। तो बजट और फिस्कल पॉलिसी बनाने का काम किसका है? डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स का। कौन से मिनिस्ट्री के अंडर में काम करती है? फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंडर में काम करती है, बराबर ना। इतना आपको पता होना चाहिए। ओके ओके अभी फ्रेंड्स हमने ये फिस्कल पॉलिसी कि भाई डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स क्या क्या बनाती है, तो एक तो फिस्कल पॉलिसी बनाती है और एक बजट बनाती है, बराबर। केंद्र सरकार का, जो राज्य सरकार की जो जिसके ऊपर पे-, अ, प्रेसिडेंट का राज चलता है, उसके अलावा जो यूनियन टेरिटरी की जो विदाउट लेजिस्लेचर है उसका भी बजट कौन बनाता है? डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स, बराबर ना। कि फिस्कल पॉलिसी क्या है, एक्चुअली फिस्कल पॉलिसी क्या है, बराबर ना, उसके बारे में बात करते हैं। ओके, आपने दो टाइप की पॉलिसी अभी तक सुनी होगी, एक है मॉनेटरी पॉलिसी और दूसरा है fiscal policy. Okay, monetary policy कौन तैयार करता है? आरबीआई तैयार करता है। फिस्कल पॉलिसी कौन तैयार करते हैं? तो गवर्नमेंट तैयार करता है, सरकार तैयार करती है, बराबर ना, फाइनेंस मिनिस्ट्री, बराबर। ओके, और इसका department of economic affairs. Monetary policy के अंदर कितने पैसे को सर्कुलेट करना है, पैसे को कितना सर्कुलेट करना है, लोगों के हाथ में कितना पैसा अवेलेबल होना चाहिए, बराबर ना, वो मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर डिसाइड किया जाता है। लेकिन फिस्कल पॉलिसी के अंदर कि भाई कहाँ कहाँ से पैसा जनरेट करना है और कहाँ कहाँ पे खर्च करना है, बराबर ना। पैसा कहाँ से जनरेट होता है, तो कि भाई टैक्स के माध्यम से, नॉन टैक्स के माध्यम से, बराबर ना, लोन लेके, बराबर ना, कैसे पैसा को जनरेट करना है, कहाँ से हमको इनकम जनरेट करनी है और कहाँ कहाँ पे खर्चा करना है। खर्चा कहाँ पे होता है, तो कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, राइट। मतलब, अ, कोई, कोई ऐसे एसेट के अंदर इन्वेस्ट करना है कि जो हमको फ्यूचर में इनकम जनरेट करके दे, बराबर ना। उसके अलावा कहाँ पे सब्सिडी प्रोवाइड करनी है, राइट, कहाँ पे, अ, कौन सी योजना में कितना पैसा देना है, बराबर। तो ये सब फिस्कल पॉलिसी का पार्ट है, बराबर ना, राइट। तो ये जो बजट है ना फ्रेंड्स, बजट है ना, वो गवर्नमेंट को अपनी फिस्कल पॉलिसी सही तरीके से इम्प्लीमेंट करने में मदद करता है, बराबर ना। एक, एक डॉक्यूमेंट है कि भाई गवर्नमेंट अपनी फिस्कल पॉलिसी ये तरीके से इम्प्लीमेंट करना चाहता है, तो वो दर्शाने का गवर्नमेंट का एक डॉक्यूमेंट है बजट, बराबर ना। तो गवर्नमेंट अपनी फिस्कल पॉलिसी को किस तरीके से इम्प्लीमेंट करवाएगा, वो कौन से डॉक्यूमेंट से दिखाता है, बजट के माध्यम से, बराबर ना, राइट। ओके, तो ये क्लियर हुआ होगा, बराबर ना, राइट।
बजट के बारे में और कुछ फैक्ट्स देखते हैं कि हर साल बजट कौन से दिन पेश किया जाता है? फर्स्ट फरवरी को, बराबर ना। तो इस बार भी फर्स्ट फरवरी 2023 को बजट सेशन हुआ था पार्लियामेंट के अंदर और जब बजट रिप्रेजेंट किया जाता है फाइनेंस मिनिस्ट्री मिनिस्टर के द्वारा, तब पार्लियामेंट के उस सेशन का, उस, उस सेशन के चेयरमैन कौन होते हैं? तो लोकसभा स्पीकर ओम बिरला, बराबर ना, राइट। और ये हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन हैं, बराबर, उनका फिफ्थ बजट था, बराबर ना। और गवर्नमेंट, मोदी गवर्नमेंट जिनका जो सेकंड, अ, सेशन चल रहा है, बराबर ना, सेकंड टर्म चल रहा है, उसका भी fifth and last full budget था, बराबर ना। ओके ओके, ये जो नाइन्टी थर्ड, अ, union budget है, बराबर ना, वो मोदी गवर्नमेंट के जो सेकंड टर्म है उसका fifth and last full budget है, बराबर ना। और निर्मला सीतारमन का भी ये, अ, फिफ्थ बजट था, बराबर ना, राइट। अभी यहाँ पे एक वर्ड लिखा है कि फुल बजट। अभी बजट एक्चुअली नॉर्मली दो टाइप के होते हैं, एक तो फुल बजट और interim budget. Interim budget, full budget किसको बोलते हैं फ्रेंड्स? कि फुल बजट कि जो आने वाले पूरे फाइनेंशियल ईयर के अंदर सरकार क्या करने वाली है, कहाँ से पैसा जनरेट करने वाली है, कहाँ पे खर्च करने वाली है, वो पूरा लिखा जी का हो। आने वाला पूरा फाइनेंशियल ईयर का लिखा जो लिखा जोखा हो, बराबर, जो बजट के अंदर उसको बोलते हैं फुल बजट। लेकिन इंटरिम बजट क्या होता है कि यहाँ पे पूरे आने वाले पूरे साल का लिखा जोखा नहीं होता, बराबर ना। यहाँ पे कुछ ही महीनों का लिखा जोखा होता है कि भाई हम आने वाले तीन महीने के अंदर ये करने वाले हैं, आने वाले चार महीने के अंदर ये करने वाले हैं। तो ये इंटरिम बजट है ना, वो टेम्पररी बजट होता है, वो पूरे साल का नहीं होता, बराबर ना। ये इंटरिम बजट कब लॉन्च किया जाता है? इलेक्शन के ईयर। अभी देखो फॉर एग्जांपल बजट नॉर्मली कब होता है? अ, फरवरी को प्रेजेंट करना पड़ता है, और इलेक्शन नॉर्मली होता है जुलाई अगस्त के आसपास, बराबर ना। और बजट में जो भी पेश किया जाता है वो इम्प्लीमेंट कब से होता है? अप्रैल महीने से, बराबर ना, पहली फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक, बराबर। तो यहाँ पे ये जो फरवरी में जो साल के अंदर इलेक्शन होने वाले हैं, उस साल के अंदर जो फरवरी में बजट अनाउंस हुआ, बराबर, वो फरवरी में जो बजट अनाउंस होता है वो कौन से टाइम पीरियड के लिए होता है? तो कि भाई फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक हम क्या करने वाले हैं, बराबर ना, वो उस टाइम पीरियड का पूरा लिखा जोखा होता है। लेकिन सरकार को पता है कि जुलाई के अंदर इलेक्शन होने वाला है, बराबर, बजट फरवरी में पेश करना है और बजट का इम्प्लीमेंटेशन कब से होना वा-, होने वाला है? अप्रैल महीने से। तो सरकार जब इलेक्शन होने वाला होता है तब पूरे साल का बजट नहीं बनाती, वो अप्रैल से जुलाई महीने तक का ही बजट बनाती है, तीन चार महीने का, बराबर ना, राइट, कि जब तक इलेक्शन होने वाले, क्योंकि इलेक्शन के बाद या किसको पता कि भाई वही सरकार कंटिन्यू करने वाली है, अगर दूसरी सरकार आई तो वो तो जो पूरे साल का जो बजट बना है वो तो इम्प्लीमेंट नहीं करने वाली है, राइट। ओके, तो यहाँ पे सरकार ये करती है कि भाई इलेक्शन का जो टाइम पीरियड होता है ना, तो उस, उस वर्ष दरमियान, बराबर ना, कि जब तक इलेक्शन होने वाला है वो महीने तक ही बजट को रिप्रेजेंट किया जाता है, बराबर, उसको बोलते हैं इंटरिम बजट, बराबर ना। ओके, तो एक तो ये ध्यान में रखना है। उसके अलावा जब भी बजट का प्रिंटिंग प्रोसेस, बजट का प्रिंटिंग प्रोसेस ख़त्म हो जाता है, बराबर ना, बजट के जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसका प्रिंटिंग प्रोसेस ख़त्म हो जाता है, तब उसके बाद पार्लियामेंट के अंदर एक हलवा सेरेमनी होता है और ये हलवा सेरेमनी के अंदर हलवा परोसा जाता है। और ये हलवा कौन परोसता है, तो फाइनेंस मिनिस्टर परोसते हैं पार्लियामेंट के मेंबर्स को, बराबर ना। तो ये ध्यान में रखना है, राइट। ओके, तो यहाँ पे ध्यान में रखने वाली क्या चीज़ थी फ्रेंड्स कि एक तो बजट सेशन पार्लियामेंट में होता है, उसके चेयरमैन कौन होते हैं उस सेशन के, लोकसभा के स्पीकर होते हैं, राइट। और ये मोदी गवर्नमेंट की जो सेकंड टर्म है उसका fifth and last full budget है। फुल बजट और इंटरिम बजट क्या होता है वो आपको पता चल गया होगा। उसके अलावा ये निर्मला सीतारमन का भी फिफ्थ बजट है, बराबर ना, right. Okay, budget the annual financial statement, बराबर। यस, बजट के दो पार्ट है फ्रेंड्स, बराबर ना। बजट के दो पार्ट्स होते हैं, एक तो रेवेन्यू पार्ट होता है और कैपिटल पार्ट होता है, बराबर ना। कैपिटल पार्ट, रेवेन्यू पार्ट के अंदर भी दो पार्ट है, रेवेन्यू रिसिप्ट और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। कैपिटल पार्ट के अंदर भी कैपिटल रिसिप्ट और कैपिटल एक्सपेंडिचर। रिसिप्ट का मतलब अभी भी बोल रहा हूँ कि इकोनॉमिकल लैंग्वेज के अंदर रिसिप्ट को बोला जाता है इनकम, बराबर ना, अरे सॉरी इनकम को बोला जाता है रिसिप्ट, बराबर ना, राइट। अभी रेवेन्यू पार्ट के अंदर अगर मैं सरकार की इनकम कहाँ कहाँ से होती है उसके बारे में बात करूँ तो पहले तो रेवेन्यू रिसिप्ट ये ऐसी रिसिप्ट होती है कि सरकार ने कुछ किया नहीं है फिर भी उसकी इनकम जनरेट हो रही है, कोई जगह भी इन्वेस्टमेंट नहीं किया, बराबर ना, लेकिन उसकी इनकम जनरेट हो रही है, तो वो जो इनकम है ना वो रेवेन्यू रिसिप्ट के अंदर आती है, बराबर ना। यस, बिना कुछ किए जो इनकम होती है, बराबर, आपको जस्ट याद रखना है, उसको बोल, अ, वो इनकम को बोलते हैं रेवेन्यू रिसिप्ट, बराबर ना। तो यहाँ पे रेवेन्यू रिसिप्ट कहाँ कहाँ से आती है, तो एक तो टैक्स के माध्यम से आती है और एक नॉन टैक्स के माध्यम से आती है। ओके, अभी टैक्स में से भी कौन कौन से टैक्स के माध्यम से आती है, तो कि डायरेक्ट टैक्स के माध्यम से और इनडायरेक्ट टैक्स के माध्यम से। ओके, डायरेक्ट टैक्स के एग्जांपल है corporation tax, income tax, security transaction tax, बराबर ना। अभी डायरेक्ट टैक्स किसको बोलते हैं फ्रेंड्स, कि direct tax for example income tax, income tax एक सिटीज़न पे करता है जो इनकम जनरेट करता है, सिटीज़न खुद पे करता है, उसकी जेब में से करता है और वो डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे करता है। तो जो भी टैक्स जिसके ऊपर टैक्स लग रहा है वो पर्सन या तो फिर संस्था खुद गवर्नमेंट को पे करती है उसको बोलते हैं डायरेक्ट टैक्स। लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स की अगर बात करें तो फॉर एग्जांपल मैंने नैनो कार परचेज़ की, नैनो कार की प्राइस है वन लाख रुपीज़ और अगर उसके ऊपर twenty eight percent G S T लगा तो वो कितने पे पड़ेगी, one lakh twenty eight thousand rupees. अभी मैं एज अ कस्टमर मुझे कितना पे करना पड़ेगा, one lakh twenty eight thousand rupees, बराबर ना। तो मैं तो one lakh twenty eight thousand rupees pay करूँगा, मेरे जेब में से इतना कटेगा, राइट। लेकिन ये one lakh twenty eight thousand मैं किसको पे करने वाला हूँ, वो नैनो कार के डीलर को, राइट, उसका जो रिटेलर है उसको पे करने वाला हूँ, राइट। फिर वो रिटेलर एक लाख रुपया अपने पास रखेगा, एक लाख रुपया अपने पास रखेगा और बाकी के twenty eight thousand rupees G S T government में पे कर लेगा, बाकी के twenty eight thousand G S T वो गवर्नमेंट में पे कर लेगा, बराबर ना, राइट। तो यहाँ पे ये twenty eight thousand rupees G S T क्या वो ये रिटेलर ने पे किया? नहीं, रिटेलर ने अपनी जेब में से नहीं काटा, जेब किसकी जेब में से काटा, कस्टमर की जेब में से। लेकिन गवर्नमेंट को किसने पे किया, रिटेलर ने पे किया, बराबर ना। तो यहाँ पे टैक्स किसी और के जेब में से करता है और पे की कोई और कर रहा है, तो ऐसे टैक्स को कौन बो-, क्या बोलते हैं, इनडायरेक्ट टैक्स बोलते हैं, बराबर ना, राइट, ओके। तो डायरेक्ट टैक्स के कलेक्शन से और इनडायरेक्ट टैक्स के कलेक्शन से गवर्नमेंट को इनकम जनरेट होती है, तो वो रेवेन्यू रिसिप्ट में आती है। उसके अलावा कुछ नॉन टैक्स, बराबर ना, टैक्स नहीं है और फिर भी गवर्नमेंट को इनकम जनरेट होती है बिना कुछ किए, बराबर ना, तो वो कौन से रास्ते हैं? तो सबसे पहला रास्ता है selling of goods and services. For example government ने आ, एक योजना मैगजीन आती है, बराबर ना, योजना मैगजीन गवर्नमेंट की आती है, जो गवर्नमेंट पूरे साल जो भी योजना वगैरह लॉन्च करता है, अगर किसी को उसके बारे में अवेयर होना है, किसी को उसके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, तो वो ये मैगजीन परचेस कर सकता है। तो ये गवर्नमेंट की बनाई हुई मैगजीन है, बराबर ना। तो ये गवर्नमेंट अगर उस इस मैगजीन को सेल करेगी, बराबर ना, तो ये सेल करती है, बराबर ना, और बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर मिल जाएगी, बराबर ना, तो इसका पैसा गवर्नमेंट को मिलेगा, राइट। तो ये गुड्स एंड सर्विसेज जो गवर्नमेंट के द्वारा बनाई गई है, बराबर ना, अगर उसको सेल करने से जो इनकम होती है वो नॉन टैक्स के अंदर आती है, बराबर ना, और वो रेवेन्यू रिसिप्ट के अंदर आती है, बराबर, ओके। उसके अलावा भाई जो भी सरकारी संस्था जो प्रॉफिट करती है, जो प्रॉफिट करती है, बराबर ना, और जहाँ जहाँ पे सरकार का होल्ड है, बराबर ना, तो वो प्रॉफिट भी सर, सरकार की इनकम होगी, बराबर ना, और वो भी कहाँ पे लिखा जाएगा, नॉन टैक्स के अंदर, रेवेन्यू रिसिप्ट के अंदर, बराबर। उसके अलावा इंटरेस्ट रिसीव्ड, ओके। अभी फॉर एग्जांपल एक इंडिया है और एक श्रीलंका है, राइट। इंडिया ने श्रीलंका को फॉर एग्जांपल 100 करोड़ का लोन दिया, फॉर एग्जांपल 100 करोड़ का लोन दिया, तो मैं बोल सकता हूँ प्रिंसिपल कितना दिया, 100 करोड़। अभी श्रीलंका को लोन दिया है मतलब श्रीलंका इंडिया को वापस करेगा, और वापस क्या करेगा, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो फॉर एग्जांपल 10% रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर लोन दिया है 10%, तो श्रीलंका 100 करोड़ तो वापस करेगा ही करेगा, उसके अलावा 10 करोड़ ब्याज भी वापस करेगा, बराबर ना। तो ये जो प्रिंसिपल वापस आने वाला है 100 करोड़, वो हम कैपिटल पार्ट में ऐड करेंगे। ये जो है ना लोन रिकवर्ड वाला पार्ट, लोन रिकवर्ड वाला पार्ट नॉन डेप्ट कैटेगरी के अंदर, वहाँ पे प्रिंसिपल ऐड किया जाएगा इनकम के अंदर, और यहाँ पे जो इंटरेस्ट 10 करोड़ का वापस आ रहा है ना, वो रेवेन्यू पार्ट के अंदर ऐड किया जाता है। इतना याद रखना है कि लोन का अगर दिया है या तो फिर देखो अगर लोन दिया है बराबर ना, तो उसका इंटरेस्ट आएगा, प्रिंसिपल तो वापस आने ही वाला है, बराबर ना। तो प्रिंसिपल जो वापस आएगा वो इनकम ही होगी, बराबर, लेकिन वो कैपिटल पार्ट में ऐड करेंगे, लेकिन जो उसका इंटरेस्ट आने वाला है वापस, बराबर ना, उसको रेवेन्यू पार्ट के अंदर ऐड किया जाता है, बराबर ना, राइट, ओके। फिर एग्जांपल अगर किसी के पास से हमने लोन लिया है, लोन लिया है तो हमको प्रिंसिपल वापस करना पड़ेगा, तो प्रिंसिपल जो वापस करेंगे उसको हम एक्सपेंडिचर मानेंगे, बराबर ना। तो प्रिंसिपल वापस करने को कैपिटल एक्सपेंडिचर मानेंगे, बराबर ना, राइट, राइट। उसके अलावा ये यहाँ पे ऐड होगा, बराबर ना। और जो इंटरेस्ट वापस करना है, इंटरेस्ट इंटरेस्ट वापस करना है, उसको हम कहाँ पे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर गिनेंगे, बराबर ना। तो ये समझ में आया कि अगर लोन दिया है तो हमको इंटरेस्ट मिलेगा, इंटरेस्ट हम रेवेन्यू पार्ट के अंदर गिनेंगे इनकम के अंदर, और प्रिंसिपल जो मिलेगा वो हम कैपिटल इनकम के अंदर गिनेंगे, बराबर ना, ओके। अगर हमने लोन लिया है, लिया है तो हमको प्रिंसिपल वापस करना पड़ेगा, तो प्रिंसिपल हम कैपिटल एक्सपेंडिचर के अंदर गिनेंगे और इंटरेस्ट हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर गिनेंगे, बराबर ना। ये समझ में आया, ओके। उसके अलावा ग्रांट्स रिसीव्ड, अगर कोई देश, कोई डेवलप कंट्री या तो फिर कोई संस्था हमारे देश को कोई ग्रांट देती है, ग्रांट देती है, बराबर ना, तो ये ग्रांट को भी हम एज ए इनकम ही गिनेंगे, लेकिन कौन से पार्ट के अंदर, रेवेन्यू पार्ट के अंदर, नॉन टैक्स वाले पार्ट के अंदर, बराबर ना, ओके। तो आपको पहले तो इतना पता होना चाहिए कि भाई हमारी देश की इनकम, रेवेन्यू इनकम कौन-कौन सी है। तो ये टैक्स और नॉन टैक्स के माध्यम से हम रेवेन्यू इनकम जनरेट करते हैं। टैक्स के अंदर डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स, और नॉन टैक्स के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें वो आपको पता होनी चाहिए कि सरकार जो गुड्स एंड सर्विसेज बेच के जो पैसा कमाती है वो, सरकारी संस्थाएँ जो प्रॉफिट करती है वो, बराबर ना। सरकार ने जो इंटरेस्ट रिसीव किया है, उसने किसी को लोन दिया और कोई किसी ने उसको इंटरेस्ट दिया, बराबर ना, तो वो भी। उसके अलावा जो बाहर से कोई ग्रांट आती है, बराबर ना, वो भी रेवेन्यू रिसीव के अंदर माना जाता है, बराबर ना, राइट, ओके। यहाँ तक समझ में आया। चलो चलो ओके, अभी हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के बारे में बात करते हैं कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर मतलब सरकार का ऐसा खर्चा कि वो, वो खर्चा सरकार को कोई एसेट क्रिएट करके नहीं देती, और अगर कोई एसेट क्रिएट करके नहीं देती मतलब सरकार को ऐसा खर्चा करना पड़ रहा है कि वो उसको फ्यूचर में कोई इनकम जनरेट करके नहीं देने वाली है, बराबर ना। तो सरकार के ऐसे खर्चे को बोला जाता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो ऐसा कौन सा खर्चा है सरकार का कि जो उसको फ्यूचर में इनकम जनरेट करके नहीं देने वाली है, बराबर ना। तो interest paid on the loans, मैंने अभी आपको बताया कि अगर सरकार ने कोई जगह से लोन लिया है, या तो फिर कोई देश के पास से या तो फिर कोई भी संस्था के पास से, तो उसको वापस करना पड़ेगा प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों। और जो इंटरेस्ट का पोर्शन वापस करना होता है तो ये जो खर्चा होता है उसको कौन से पार्ट में गिनते हैं, रेवेन्यू पार्ट में। और जो प्रिंसिपल जो वापस करना होता है, ये जो खर्चा गिना जाता है वो कौन से पार्ट में गिना जाता है, कैपिटल पार्ट के अंदर। तो एक तो ये खर्चा हो गया। उसके अलावा अगर हम एज अ गवर्नमेंट या तो हम कोई दूसरे देश को ग्रांट देते हैं, राइट, कोई लीस्ट डेवलप कंट्री उसको ग्रांट देते हैं, या तो फिर हम यूनियन गवर्नमेंट राज्य सरकार को कोई ग्रांट देती है, तो ये ग्रांट का जो पैसा है ना वो भी सरकार का खर्चा है और वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर गिना जाता है। उसके अलावा सरकार जो सब्सिडी प्रोवाइड करती है तो वो भी सरकार का खर्चा है, राइट। कि फॉर एग्जांपल सौ रुपये छः सौ रुपये का गैस सिलेंडर है, उसमें दो सौ रुपये का सब्सिडी प्रोवाइड किया है सरकार ने, तो हमको ऐसा कस्टमर फॉर एग्जांपल चार सौ रुपये में मिल रहा है, लेकिन दो सौ रुपया किसका खर्चा है, सरकार का खर्चा। तो सरकार का ऐसा खर्चा कहाँ पे गिना जाता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर। सब्सिडी के माध्यम से जो भी खर्चा होता है, बराबर, वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर होता है। उसके अलावा डिफेंस सेक्टर के अंदर जो भी खर्चा होता है उसके मेंटेनेंस का, जो अलग-अलग, अ, हम इक्विपमेंट्स परचेस करते हैं उसका, राइट, तो डिफेंस सेक्टर का सारा खर्चा भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर गिना जाता है। उसके अलावा सरकार जो अपने एम्प्लॉई को, अ, सैलरी और पेंशन देती है वो भी खर्चा कहाँ पे गिना जाता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर, बराबर ना। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर जो हमने बाहर से लोन ली है, बाहर से या तो फिर, अ, डोमेस्टिकली, बराबर ना, उसका जो इंटरेस्ट वापस करना है वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर, जो ग्रांट हम दे रहे हैं दूसरे देश को या तो फिर राज्य सरकार को, वो भी हमको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर गिनना है। सब्सिडी का पैसा भी इसमें गिना जाता है, डिफेंस के ऊपर जो खर्चा किया जाता है वो भी, और सैलरी और पेंशन जो देना है एम्प्लॉय को, बराबर ना, वो भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर गिना जाता है, राइट। ओके, अभी हम बात करते हैं कैपिटल पार्ट की।
कैपिटल, कैपिटल पार्ट के अंदर कौन-कौन सी इनकम को गिना जाता है, कैपिटल रिसिप्ट के अंदर क्या-क्या गिना जाता है? तो कैपिटल रिसिप्ट के अंदर डेप्ट और नॉन डेप्ट के माध्यम से सरकार जो इनकम जनरेट करती है वो गिना जाता है। जैसे रेवेन्यू रिसिप्ट के अंदर क्या गिना जाता था, टैक्स और नॉन टैक्स। उसी तरीके से कैपिटल रिसिप्ट के अंदर डेप्ट और नॉन डेप्ट। अभी नाम से पता चलता है कि डेप्ट रिसिप्ट क्या होती है कि जो हम ऋण से लाए हैं, बराबर ना, जो इनकम हम ऋण से लाए हैं उसको डेप्ट रिसिप्ट में गिना जाता है, बराबर ना। तो हमने जो देश के अंदर से लोन ली है या तो फिर देश के बाहर से लोन ली है, बराबर, और, और इनकम जनरेट की है और उ-, जो हमारे पास पैसा है ना वो हम रिसिप्ट में गिनते हैं। देखो फॉर एग्जांपल मेरे पास पैसा नहीं है और मैंने बाहर से लोन लिया, तो लोन लिया तो मेरे पास पैसा तो आया ना, तो ये इनकम है, राइट, लेकिन डेप्ट इनकम है जो मुझे कभी ना कभी वापस करनी है, बराबर ना। तो डेप्ट रिसिप्ट के अंदर जो सरकार के द्वारा इंटरनली या तो फिर एक्सटर्नली जो लोन लिया जाता है, बराबर ना, वो गिना जाता है। अभी इंटरनली कौन-कौन से माध्यम से, तो आपको पता है कि सरकार गवर्नमेंट सिक्योरिटी इश्यू करती है। गवर्नमेंट सिक्योरिटी जब सरकार को पैसा चाहिए तब इश्यू करती है। फॉर एग्जांपल 100 करोड़ की गवर्नमेंट सिक्योरिटी सरकार ने इश्यू की और उसमें बहुत सारे लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया, बराबर ना, तो सरकार के पास पैसा आ गया, लेकिन उन लोगों को पैसा वापस देना पड़ेगा, तो ऐसे पैसे को, ऐसी इनकम को डेप्ट रिसिप्ट में डाला जाता है। उसी तरीके से अगर कोई वर्ल्ड बैंक या तो फिर आई, आई एम एफ, अगर कोई बड़ी कोई एशियन डेवलपमेंट बैंक वो लोन देती है सरकार को, तो वो भी डेप्ट कैटेगरी में आता है, बराबर ना, क्योंकि कभी ना कभी उन लोगों को वापस देना है पैसा। नॉन डेप्ट कैटेगरी के अंदर कौन सा पैसा आता है, कौन सी इनकम आती है, तो सरकार ने जो अपनी संपत्ति बेच के पैसा डाला है, पैसा जनरेट किया है, बराबर ना, या तो फिर अपना स्टेक रिड्यूस करके, बराबर ना, कि फॉर एग्जांपल कोई संस्था के अंदर सरकार का स्टेक था 80%, अपना स्टेक रिड्यूस कर स-, करके उसने 60% कर दिया, तो 20% सरकार ने अपना स्टेक बेच दिया, तो 20% सरकार को पैसा मिलेगा, बराबर ना, राइट। तो ये डिसइन्वेस्टमेंट करके, प्राइवेटाइजेशन करके जो पैसा आता है वो नॉन डेप्ट कैटेगरी के अंदर आता है, कैपिटल रिसिप्ट के अंदर। और जो लोन रिकवर किया है हमने, मैंने बोला ना कि फॉर एग्जांपल अगर हमने श्रीलंका को 100 करोड़ रुपए का लोन दिया है, बराबर ना, तो श्रीलंका हमको 100 करोड़ भी वापस करेगी और इंटरेस्ट भी वापस करेगी। तो जो प्रिंसिपल वापस कर रही है वो हमारी इनकम है, वो कैपिटल इनकम में गिना जाएगा, और जो इंटरेस्ट वापस कर रही है वो हमारी इनकम है, वो रेवेन्यू रिसिप्ट के अंदर, अ, गिना जाएगा, बराबर ना। तो ये चीज़ ध्यान में रखनी है, राइट। तो कैपिटल रिसिप्ट पता चल गई, डेप्ट और नॉन डेप्ट, अ, बराबर ना। ओके, अभी हम एक्सपेंडिचर की बात कर रहे हैं। ओके, उसके अलावा कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है फ्रेंड्स? कैपिटल एक्सपेंडिचर, जैसे हमने बात की कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या है कि सरकार का ऐसा खर्चा जो उसको एसेट क्रिएट नहीं करने देता, बराबर ना। ओके, कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है कि सरकार का ऐसा खर्चा जो उसको एसेट जनरेट करके नहीं देता, बराबर ना। एसेट जनरेट करके नहीं देता मतलब उसको फ्यूचर में इनकम जनरेट करके नहीं देता, तो ऐसे खर्चे को बोला जाता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। लेकिन कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है कि जो कुछ साल के बाद उसको इनकम जनरेट करके देगा, ऐसा खर्चा को बोला जाता है कैपिटल एक्सपेंडिचर, बराबर ना, राइट। तो अभी हमने आगे देखा कि फॉर एग्जांपल हमने किसी के पास से लोन ली है, लोन ली है, बराबर ना, वर्ल्ड बैंक के पास से लोन ली है, बराबर ना, तो वो लोन का प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट दोनों ही वापस करना पड़ेगा। तो जो प्रिंसिपल वापस करना है वो हम डालेंगे कैपिटल एक्सपेंडिचर के अंदर, और जो इंटरेस्ट वापस करना है उसको हम कहाँ पे डालेंगे, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर, बराबर ना। और ये हमने लोन क्यों ली है, कोई ना कोई चीज़ बनाने के लिए, बराबर ना। ये इसके लिए ये जो लोन हमने, अ, बाहर से ली है या तो फिर, अ, डोमेस्टिकली ली है, उसका जो पैसा वापस करना, करना है प्रिंसिपल, वो उसको हम कैपिटल एक्सपेंडिचर में डालते हैं, बराबर ना। उसके अलावा सरकार ने कोई जगह पे इन्वेस्टमेंट किया है, बराबर ना, तो वो भी पैसा कहाँ पे डालेंगे, कैपिटल एक्सपेंडिचर के अंदर। और सरकार जो अलग-अलग डिपार्टमेंट अलग-अलग मिनिस्ट्रीज के अंदर पैसा डिवाइड करती है, वो भी खर्चा कहाँ पे डालेंगे, कैपिटल एक्सपेंडिचर के अंदर, बराबर ना। तो इतनी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो I think आपको इस पूरे, अ, टेबल के अंदर, इस पूरे डायग्राम के अंदर समझ में आ गया होगा कि भाई कौन सा पार्ट रेवेन्यू पार्ट में आएगा, कौन सा पार्ट कैपिटल पार्ट के अंदर आएगा। समझ में आया फ्रेंड्स? ओके ओके, अभी पहले मैं रेवेन्यू, रेवेन्यू पार्ट की बात करूँ। ओके ओके, अभी हमने ये बजट के रेवेन्यू पार्ट के अंदर, बजट के कैपिटल पार्ट के अंदर क्या आता है उसके बारे में बात की, बराबर ना, राइट। तो अभी हम बजट के कुछ डेफिसिट्स है उसके बारे में देखते हैं, बराबर, बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। रेवेन्यू पार्ट के अंदर सरकार की जो रेवेन्यू रिसिप्ट है, मतलब रेवेन्यू इनकम है, और सरकार जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर करती है, बराबर ना, अगर मैं इन दोनों का डिफरेंस निकालूं, बराबर ना, तो वो नेगेटिव आएगा, क्योंकि हमारी इनकम कम है, अ, जो टैक्स और नॉन टैक्स के माध्यम से आती है उसके कंपैरिजन में हमारा खर्चा ज़्यादा है, बराबर ना। तो ये जो नेगेटिव में आएगा ना, वो उसको हम बोलते हैं डेफिसिट, और इसको बोलते हैं रेवेन्यू डेफिसिट, रेवेन्यू डेफिसिट, बराबर ना, राइट। तो रेवेन्यू डेफिसिट किसको बोलते हैं कि जो रेवेन्यू रिसीप्ट में से जब हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को माइनस करते हैं तो वो नेगेटिव में आता है। अल्टीमेटली अगर आपको पॉजिटिव में लाना है तो आपको क्या करना है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में से रेवेन्यू रिसीप्ट को माइनस करना है, बराबर ना, राइट। इसको क्या बोलते हैं, रेवेन्यू डिसिप्ट, डेफिसिट, सॉरी, बराबर ना, राइट। राज, अ, राजस्व रसीद, ओके, राजस्व खाद्य, बराबर ना, राइट, ओके। तो रेवेन्यू डेफिसिट पता चल गया कि भाई हमारा खर्चा ज़्यादा है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर रेवेन्यू रिसीप्ट से, बराबर, और इसके माध्यम से जो डेफिसिट आता है उसको बोलते हैं रेवेन्यू डेफिसिट, बराबर ना। उसके ऊपर से एक और डेफिसिट डेफिनेशन है इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। देखो जब हम आगे बजट पढ़ेंगे, बराबर ना, पार्ट टू के अंदर, तब आपको ये सब टर्म्स बहुत ही काम में आएंगे और अभी आपको एकदम स्मूथली पता चल जाएगा कि ये रेवेन्यू डेफिसिट क्या है। ओके, अभी इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट क्या है कि इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट अगर मैं रेवेन्यू डेफिसिट में से जो ग्रांट प्रोवाइड की है हमने, बराबर ना, अगर वो माइनस कर दूँ तो जो आंसर मिलता है ना वो इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट है। अभी देखो ग्रांट, यहाँ पे हमने रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर जो हमने अलग-अलग जगह पे ग्रांट दी है, या तो राज्य सरकार को, या तो फिर कोई संस्था को, या तो फिर कोई लीस्ट डेवलप कंट्री को, बराबर ना, वो हमने कौन से पार्ट के अंदर ऐड किया है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर, बराबर ना। तो यहाँ पे सरकार का ऐसा कहना है कि हमारा रेवेन्यू डेफिसिट इतना क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि हम ग्रांट के स्वरूप में बहुत ज़्यादा पैसा देते हैं, मतलब लोगों को बहुत हेल्प करते हैं, लोगों को, देश को, राज्य को, राइट। तो अगर इसके लिए हमारा परफॉर्मेंस इतना ख़राब दिख रहा है, लेकिन अगर हम हमारे रेवेन्यू डेफिसिट में से ग्रांट का पैसा माइनस कर दें ना, तो हमारा रेवेन्यू डेफिसिट तो बहुत ही कम है, बराबर ना। अब रेवेन्यू डेफिसिट ज़्यादा है मतलब सरकार का परफॉर्मेंस ख़राब है। ख़राब एक मतलब कैसे कि सरकार इनकम नहीं हो रही है लेकिन खर्चा बहुत ज़्यादा कर रही है, तभी डेफिसिट ज़्यादा हो रहा है ना, बराबर ना। सरकार अपने आप को बेहतर बनाने के लिए क्या बोल रही है कि भाई हमारी, हमारा खर्चा क्यों ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि उसमें से बहुत सारा पैसा तो हम लोगों को ग्रांट में देते हैं, बराबर। तो अगर आप ग्रांट में, ग्रांट में दिया हुआ पैसा वापस करोगे ना, तो जो इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट है वो तो बहुत ही कम है, सरकार ऐसा बोलती है, बराबर ना। तो राइट, तो हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, नेक्स्ट पार्ट के अंदर ये सब का फिर से रिवीजन करेंगे, लेकिन तब हम डेटा के साथ करेंगे, बराबर। आप अभी जस्ट डेफिनेशन समझ लो, बराबर ना, राइट। तो रेवेन्यू डेफिसिट ओके ठीक है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हमारा ज़्यादा है रेवेन्यू रिसिप्ट से, इसके लिए डेफिसिट आया। लेकिन इतना ज़्यादा क्यों आया, क्योंकि हमने रे-, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर क्या गिना है, ग्रांट्स को गिना है, बराबर ना। तो अगर हम इस ग्रांट को माइनस कर दे, बराबर ना, तो हमारा रेवेन्यू डेफिसिट बहुत ही कम हो जाएगा। सरकार का कहना ऐसा है। और सरकार क्या बोल रही है कि ये, ये ग्रांट जो भले हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर गिनते हैं, और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर हम क्या गिनते हैं कि जो भी खर्चा है वो फ्यूचर में इनकम जनरेट करके नहीं देता, तो हमने ग्रांट को वैसे ही माना है, लेकिन ग्रांट अल्टीमेटली किसी न किसी जगह पे तो एसेट क्रिएट करके ही देता है, तो इसके लिए ग्रांट को रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में नहीं गिनना चाहिए, बराबर ना।
उसको कैपिटल एक्सपेंडिचर के अंदर गिनना चाहिए, बराबर ना, सरकार का ऐसा कहना है, राइट। ओके, इसके लिए इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट क्या है, बस रेवेन्यू डेफिसिट में से ग्रांट को माइनस कर देना, बराबर ना। ओके, चलो हमारा नेक्स्ट डेफिसिट है बजट डेफिसिट। बजट डेफिसिट क्या होता है? बजट खाद्य। बजट डेफिसिट कि revenue receipt minus revenue expenditure plus capital receipt minus capital expenditure. अगर मैं ये सभी का प्लस माइनस करूँ तो यहाँ पे ज़ीरो आएगा और हर एक कंट्री का बजट डेफिसिट ज़ीरो ही होता है। मतलब हर एक कंट्री बजट डेफिसिट का मतलब क्या कि मेरी इनकम कम है, मेरा खर्चा ज़्यादा है, तो जितना भी डिफरेंस है उतना मैं बाहर से लोन पे लेके आऊँगा। समझ में आया? तो यहाँ पे देखो रेवेन्यू रिसिप्ट और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ये तो नेगेटिव आएगा, ये नेगेटिव आएगा, राइट, क्योंकि हमारा टैक्स और नॉन टैक्स के माध्यम से जो इनकम होता है वो हमारे खर्चे के कंपैरिजन में बहुत ही कम है, बराबर ना, तो ये नेगेटिव आएगा। और हम देखेंगे कि कैपिटल रिसिप्ट और कैपिटल एक्सपेंडिचर, अगर आप इसको माइनस करोगे ना तो ये पॉजिटिव आएगा, बराबर ना। अब ये पॉजिटिव क्यों आएगा? क्या हमारी इनकम इतनी ज़्यादा है कि हमारे खर्चे खर्चे से ज़्यादा तो हम डेवलप कंट्री में क्यों नहीं शामिल हो जाते? नहीं, ऐसा नहीं है। यहाँ पे देखो कैपिटल रिसिप्ट के अंदर क्या क्या गिना गया है, नॉन डेप्ट और डेप्ट। तो अगर मैं अकेला नॉन डेप्ट के माध्यम से इनकम जनरेट करूँ और तब पॉजिटिव आएगा ना, तब मैं मान सकता हूँ कि हाँ हमने डेवलपमेंट किया है। लेकिन यहाँ पे नॉन डेप्ट और डेप्ट दोनों का काउंटिंग किया जाता है। तो फॉर एग्जांपल हमारा टोटल एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर फॉर एग्जांपल हमारा पचास करोड़ है फॉर एग्जांपल, और टोटल इनकम हमारी चालीस करोड़ है, रेवेन्यू रिसिप्ट और ये नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट बराबर ना चालीस करोड़ है। तो खर्चा हमारा पचास करोड़, इनकम हमारी चालीस करोड़, तो मैं बैलेंस करने के लिए कुछ तो करूँगा ना, तो मैं बैलेंस करने के लिए क्या करूँगा, दस करोड़ रुपया लोन पे लेके आऊँगा, या तो इंटरनली या तो फिर एक्सटर्नली। और ये अल्टीमेटली कहाँ पे ऐड होगा, कैपिटल पार्ट के अंदर ना, बराबर ना। तो इसके लिए बजट डेफिसिट के अंदर या कैपिटल रिसिप्ट के अंदर डेप्ट वाले पार्ट में जो गिना जाता है ना, वो अल्टीमेटली क्या है, लोन है, जो हमने हमारी बजट को बैलेंस करने के लिए बाहर से ख़रीदा है, बराबर ना। इसके लिए ऑलवेज बजट डेफिसिट जीरो आता है। ऑलवेज बजट डेफिसिट क्या आता है, जीरो आता है, बराबर ना, राइट। समझ में आया, राइट, कि जितनी हमारी इनकम कम है एक्सपेंडिचर से, उतना हमको बाहर से अरेंज करना है, और वो अरेंजमेंट की वजह से बजट डेफिसिट जीरो आता है, राइट। ओके, चलो next fiscal deficit. Fiscal deficit, fiscal deficit क्या है फ्रेंड्स? तो फिस्कल डेफिसिट है बजट डेफिसिट के अंदर जो लोन लिया है हमने उसको ऐड कर दो। फिस्कल डेफिसिट क्या है? राजकोषीय खाद्य कि जो बजट डेफिसिट है, बजट डेफिसिट कितना है? ज़ीरो रुपीज़, और हमने लोन लिया है बाहर से, बराबर ना, उसको ऐड कर दो। बजट डेफिसिट के अंदर हमने लोन को ऐड कर दिया, बराबर ना, तो ये हमको क्या मिलेगा? फिस्कल डेफिसिट मिलेगा, बराबर ना, राइट। फॉर एग्जांपल हमने बाहर से सोलह लाख करोड़ रुपए की लोन ली है, बराबर ना, तो हमारी फिस्कल डेफिसिट क्या होगी? सोलह लाख करोड़। क्योंकि ये लोन क्यों ली है हमने? हमारी इनकम कम थी एक्सपेंडिचर से, इसके लिए हमने लोन ली है, बराबर ना। तो ये इनकम क्यों कम थी? क्योंकि हमारी डेफिसिट हुई है, तो इस डेफिसिट को कंपेंसेट करने के लिए हमने बाहर से लोन ली है। तो अगर मुझे फिस्कल डेफिसिट मेज़र करना है तो क्या मेज़र करूँ कि भाई बाहर से मैंने कितनी लोन ली, बाहर से मतलब इंटरनली और एक्सटर्नली, बराबर, अपने खर्चे को मेंटेन करने के लिए, इनकम और खर्चे को मेंटेन करने के लिए, वो हम मुझे देता है फिस्कल डेफिसिट का डेटा, बराबर ना, राइट, समझ में आया? ओके। और सबसे इम्पोर्टेंट है primary deficit. Primary deficit, primary deficit किसको बोलते हैं? तो अगर मैं फिस्कल डेफिसिट में से जो इंटरेस्ट पे किया है, जो इंटरेस्ट पे किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा, बराबर ना, उसको माइनस कर दूँ तो मुझे मिलेगा प्राइमरी डेफिसिट, बराबर ना। यहाँ पे सरकार क्या बोलती है कि हमारी फिस्कल डेफिसिट क्यों इतनी ज़्यादा है? क्योंकि हम बहुत सारा इंटरेस्ट पे करते हैं, बहुत सारा इंटरेस्ट पे करते हैं। देखो interest paid on the loans कहाँ पे आता है? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर, बराबर ना। अभी हम आगे नेक्स्ट पार्ट के अंदर देखेंगे कि भाई इस साल के बजट के अंदर हमारा कितना टारगेट है, हम कितना इंटरेस्ट पे करने वाले हैं, बराबर ना। आपको पता चलेगा कि इतना सारा अमाउंट है, राइट। तो सरकार क्या बोलती है कि जो पिछली गवर्नमेंट है उन्होंने इतने सारी लोन लेके रखी थी, बराबर ना, तो उसका इंटरेस्ट पे करने में ही हमारा बहुत सारा खर्चा चला जा रहा है, इसके लिए हमारी फिस्कल डेफिसिट बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। तो अगर हम इसको माइनस कर देंगे ना तो हमारी फिस्कल डेफिसिट बहुत ही कम हो जा रही है, बराबर ना। और इस फिस्कल डेफिसिट को क्या बोला गया है? प्राइमरी डेफिसिट, बराबर ना। समझ में आया कि नहीं फ्रेंड्स, बराबर ना? ओके, तो आई थिंक आपको सभी डेफिसिट्स के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा, बराबर ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके चलो, ओके। और, और एक बात, जैसे हमने ये फिस्कल पॉलिसी और बजट को समझा, बराबर ना, उसी तरीके से, अ, बजट की थियरी को और अच्छे से समझने के लिए आपको थोड़ा बहुत जीडीपी के बारे में पता होना चाहिए, बराबर ना, कि जीडीपी क्या होता है। Gross domestic product. Gross domestic product का मतलब क्या है कि it is a market value, it is a market value of all final products प्रोडक्ट्स के अंदर गुड्स भी आ गया और सर्विसेज भी आ गया, which is produced within India. GDP का मतलब है कि वो, वो सभी, अ, फाइनल प्रोडक्ट्स की मार्केट वैल्यू का सम है कि जो प्रोडक्ट्स, जो गुड्स और सर्विसेज इंडिया के अंदर बने हैं, बराबर ना, इंडिया के अंदर बनने चाहिए, बराबर ना, तो सभी का वो सम है जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, बराबर ना, राइट, ओके। अभी जीडीपी को तीन मेथड से कैलकुलेट किया जाता है, बराबर ना। एक तो एक्सपेंडिचर मेथड से, एक है प्रोडक्शन मेथड से और एक है इनकम मेथड से, बराबर ना। तो ये एक्सपेंडिचर मेथड से जब जीडीपी को कैलकुलेट करना है तब एक एजम्पशन किया जाता है कि भाई इंडिया के अंदर जितना भी, अ, सामान बनता है, जितना भी प्रोडक्शन होता है या तो फिर गुड्स और सर्विसेज का, वो कोई ना कोई परचेस करता है, कोई ना कोई उसके ऊपर खर्चा करता है। तो सभी लोगों के खर्चे को यहाँ पे प्लस प्लस करके जो टोटल मिला वो ऐसा माना जाता है कि ये जो सभी खर्चा है ना वो कोई ना कोई चीज़ों के परचेसमेंट में लगाया गया है। तो यहाँ पे सभी के खर्चे को सम करके जो मिलता है ना वो जीडीपी है, ऐसा माना जाता है, राइट। ज़्यादा अभी जीडीपी तीन मेथड से कैलकुलेट किया जाता है, एक तो एक्सपेंडिचर मेथड से, एक प्रोडक्शन मेथड से और एक है इनकम मेथड से, राइट। एक्सपेंडिचर मेथड से जब जीडीपी का कैलकुलेशन होता है तब लोगों ऐसा माना जाता है कि भाई देश के अंदर जितनी भी चीज़ों का उत्पादन होता है वो कोई ना कोई व्यक्ति परचेस करता है और कोई ना कोई व्यक्ति उसके पीछे खर्चा करता है। तो इसके लिए यहाँ पे सभी लोगों के सभी खर्चों को सम करके जो अमाउंट मिलता है उसको बोला जाता है ये देश का जीडीपी है, बराबर ना। तो एक्सपेंडिचर का सम करके डायरेक्टली जीडीपी मिलता है। लेकिन प्रोडक्शन के अंदर क्या होता है कि भाई देश के अंदर जितना भी प्रोडक्शन हो रहा है अगर हम उस, उसकी सेलिंग वैल्यू, उसकी, अ, जो सेलिंग प्राइस है, बराबर ना, उसका सम कर लेना तो हमको जीडीपी नहीं मिलेगा, हमको मिलेगा ग्रॉस वैल्यू एडिशन, जीवीए, बराबर ना, ग्रॉस वैल्यू एडिशन। और इस जीवीए के अंदर अगर मैं टैक्स को ऐड कर दूं और सब्सिडी को माइनस कर दूं तो मुझे जीडीपी मिलता है, GDP at market price, GDP at market price, बराबर ना। आपको जस्ट इतना ध्यान में रखना है, डिटेल में नहीं जाना है कि भाई जीडीपी जब मैं प्रोडक्शन मेथड से कैलकुलेट करूँ तब मुझे क्या मिलता है, ग्रॉस वैल्यू एडिशन। और एक ग्रॉस वैल्यू एडिशन के अंदर अगर मैं टैक्स को ऐड कर दूँ, सब्सिडी को माइनस कर दूँ, तो ये मुझे क्या मिलेगा, GDP at market price. Same similarly income method के अंदर ही, बराबर ना, राइट। आपको जस्ट ये टर्म पता होना चाहिए कि gross value addition is not GDP, बराबर ना। और उसके अगर मुझे वहाँ से जीडीपी तक पहुँचना है तो टैक्स को ऐड करना है और सब्सिडी को माइनस करना है, सिंपल, बराबर ना। ओके ओके, उसके अलावा जीडीपी का कैलकुलेशन 2011 और 2022, फॉर ये 2023 सॉरी, बराबर ना, कि फॉर एग्जांपल ओनियन का प्राइस सौ रुपये पर के पर केजी की बात करूँ, पर केजी की, अगर 2011 में फॉर एग्जांपल चालीस रुपया था और 2023 में फॉर एग्जांपल एक सौ चालीस रुपया पर केजी है और प्रोडक्शन यहाँ पे दो केजी हुआ है और यहाँ पे एक केजी हुआ है, तो ओनियन का ये जीडीपी में कंट्रीब्यूशन कितना होगा? तो यहाँ पे चालीस रुपये का पर केजी ओनियन था, दो केजी बनाया गया तो कितना का कंट्रीब्यूशन हुआ, अस्सी रुपये का। यहाँ पे एक सौ चालीस रुपये का ओनियन था, एक केजी बनाया गया, कितने रुपये का कंट्रीब्यूशन हुआ, एक सौ चालीस रुपये का, बराबर ना। तो ये मैं बोल सकता हूँ ये जीडीपी एट मार्केट प्राइस है। और ये तो क्या दिखाता है कि ओनियन का प्रोडक्शन कम हुआ 2023 में 2011 के कंपैरिजन में, फिर भी जीडीपी हमारा बढ़ा है। क्या ऐसा पॉसिबल हो सकता है? जीडीपी का मतलब ही है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, कि भाई इंडिया के अंदर कितनी चीज़ बनी उसके मार्केट वैल्यू का सबमिशन, बराबर ना। तो यहाँ पे तो मुझे एक्चुअल सिनेरियो नहीं मिल रहा है कि प्रोडक्शन कम होते हुए भी मुझे जीडीपी ज़्यादा मिल रहा है, जीडीपी का अमाउंट ज़्यादा मिल रहा है, क्योंकि मैंने जीडीपी को मार्केट प्राइस पे कंपेयर किया है। इसके लिए जीडीपी को है ना बेस प्राइस पे कंपेयर करना है। तो ये 80 का 140 क्यों हो रहा है? प्रोडक्शन तो कम हुआ है लेकिन प्राइस बढ़ गया है ओनियन का, इन्फ्लेशन की वजह से हुआ है, इन्फ्लेशन की वजह से हुआ है 80 का 140, बराबर ना। तो अगर मैं इस इन्फ्लेशन की इफेक्ट को नाबूद कर दूं तब मुझे जो ग्रोथ मिलेगा तो मुझे एक्चुअल ग्रोथ मिलेगा। तो ये इन्फ्लेशन की इफेक्ट को रिड्यूस करने के लिए सरकार ने जीडीपी को कैलकुलेट करने के लिए एक बेस ईयर रखा है, कौन सा, 2011 का। अभी इसको क्या कैसे काउंट किया जाए कि फॉर एग्जांपल अगर जीडीपी की बात करूँ ओनियन के केस में, तो 2023 में अगर मार्केट प्राइस के ऊपर कितना जीडीपी है? 140। अगर मुझे 2023 में बेस प्राइस पे जीडीपी काउंट करना है तो ओनियन का प्रोडक्शन 2023 में कितना केजी हुआ था? एक केजी। और ओनियन की वैल्यू 2011 में कितनी थी? 40 रुपया। तो जीडीपी ओनियन की वजह से बेस प्राइस पे कितना गिना जाएगा? 40 रुपया, 40 गुणिया वन, राइट। और जीडीपी ओनियन की वजह से ओनियन का कंट्रीब्यूशन जीडीपी में कितना था 2011 के अंदर? 80 रुपया। तो यहाँ पे देखो अभी ये नेगेटिव ग्रोथ दिखाएगा, क्यों? क्योंकि ये जीडीपी बेस प्राइस पे गिना हुआ है, ओनियन का प्रोडक्शन कम हुआ था और इसकी प्रोडक्शन एक केजी हुआ था और उसकी मार्केट वैल्यू 2011 की गिनी गई थी, बराबर ना। इन्फ्लेशन की इफेक्ट को यहाँ पे नहीं गिना गया है, बराबर ना। तो जब भी जीडीपी बेस, बेस प्राइस आए तब आपको समझ जाना है कि हाँ इन्फ्लेशन की इफेक्ट को नहीं गिना गया है, बराबर ना। और जीडीपी ग्रोथ बेस प्राइस पे ही गिना जाता है, बराबर ना, राइट, ओके। तो ये तो जीडीपी बेस प्राइस पे मिला। अभी फॉर एग्जांपल 2023 में 40 रुपया जीडीपी हुआ बेस प्राइस पे, 2024 में फॉर एग्जांपल पचास रुपया होगा तो जीडीपी ग्रोथ कितना होगा? 10 रुपये का, कितने पे? 40 रुपये पे, ऐसा होता है, बराबर ना। तो ये 25% जीडीपी ग्रोथ हुआ, बराबर ना, समझ में आया, ओके। तो ये जीडीपी जो मार्केट प्राइस पे है ना उसको बोला जाता है नॉमिनल जीडीपी, और जीडीपी जो बेस प्राइस पे गिना जाता है उसको बोला जाता है रियल जीडीपी, बराबर ना, रियल जीडीपी। तो आई थिंक आपको इसके अंदर समझ में आया होगा फ्रेंड्स, बराबर ना, राइट, ओके। ओके। तो अभी मैं अगर ये स्लाइड पढ़ूंगा ना तो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा कि अगर मैं इंडिया की फिस्कल पोजीशन के बारे में बात करूँ तो ग्रोथ की बात करूँ तो economic growth of the India in financial year जो, जो 2023 के अंदर वो कितना होने वाला है? 7%, क्योंकि अभी 2023 का फाइनेंशियल ईयर कंप्लीट नहीं हुआ, 31 मार्च को कंप्लीट होगा, बराबर ना। तो इकोनॉमिक ग्रोथ इंडिया का कितना होने वाला है? 7%, ये, अ, बजट के अंदर एस्टिमेट किया गया है। और फाइनेंशियल 2024 के अंदर कितना होने वाला है? 6 से 6.8% होने वाला है, बराबर ना, राइट। तो ये रियल जीडीपी की बात कर रहे हैं, रियल जीडीपी ग्रोथ कितना होने वाला है? 7%। और नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ कितना होने वाला है? 10% हो, 10.5%, बराबर, नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ समझ में आया अभी नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ क्या है, ओके। और फिस्कल डेफिसिट की बात करें तो फिस्कल डेफिसिट 2023-24 के अंदर कितना होने वाला है? 5.9% ऑफ द जीडीपी, 5.9% ऑफ द जीडीपी, हमारा जितना भी जीडीपी है उसका 5.9% ऑफ द जीडीपी हमारा फिस्कल डेफिसिट रहने वाला है। मतलब हम इतना पैसा हम बाहर से लोन के माध्यम से लाने वाले हैं, बराबर ना, राइट। 2022-23 में कितना प्रोजेक्ट किया गया था? 6.4%, और 2023-24 के अंदर कितना एस्टिमेट किया जा रहा है? 5.9%, बराबर ना, राइट।
अगर मैं रेवेन्यू डेफिसिट की बात करूँ तो रेवेन्यू डेफिसिट का कितना टारगेट रखा गया दो हज़ार चौबीस तेईस चौबीस के अंदर कि हम रेवेन्यू डेफिसिट 2.9% ऑफ जीडीपी हमारा होगा, बराबर ना। जो लास्ट ईयर 2022-23 के अंदर कितना एस्टिमेट किया गया है, 4.1%, बराबर ना। देखो बजट का मतलब है हम अगले साल क्या-क्या होने वाला है, तो यहाँ पे जस्ट सभी जगह प्रोजेक्टेड प्रोजेक्टेड ही आएगा, बराबर ना। जस्ट एस्टिमेशन किया जाता है कि हमारा फिस्कल डेफिसिट दो हज़ार चौबीस तेईस चौबीस में कितना रहने वाला है, 5.9% ऑफ जीडीपी, मतलब हम बाहर से इतना पैसा लाने वाले हैं लोन के माध्यम से, बराबर ना। और रेवेन्यू डेफिसिट हमारा कितना रहने वाला है, 2.9% ऑफ जीडीपी, बराबर ना। मतलब हमारी जो इनकम है उसके साथ वो इनकम और एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू इनकम और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का डिफरेंस कितना रहने वाला है, 2.9% ऑफ जीडीपी, बराबर ना। तो ये समझ में आया होगा, ओके। उसके अलावा यहाँ पे अगर मैं टैक्स रेवेन्यू की बात करूँ कि gross tax revenue is projected to grow at 10.4% in budget estimate 2023-24 over the revise estimate 2022-23, बराबर ना। कि भाई ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू हमारा कितना होने वाला है, 10.4% ग्रो करने वाला है, कितना, 10.4%। अभी ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू क्या है उसके बारे में बात करते हैं। और उस पर भी टैक्स में दो टाइप के टैक्स होते हैं, डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स। उसके अंदर कितना ग्रो होने वाला है, तो डायरेक्ट टैक्स के अंदर 10.5% होने वाला है और इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर कितना होने वाला है, 10.4% होने वाला है ग्रोथ, बराबर ना। ये एस्टिमेट किया जा रहा है, राइट। उसके अलावा net tax revenue, tax revenue net to the centre, बराबर ना, वो कितना होने वाला है, 23.31 लाख करोड़, 23.31 लाख करोड़ होने वाला है नेट टैक्स रेवेन्यू, बराबर ना। ये भी इम्पोर्टेंट है, राइट। और वो भी 11.7% ज़्यादा होने वाला है, 11.7% ज़्यादा होने वाला है पिछले साल की कंपैरिजन में, बराबर ना। और नॉन टैक्स रेवेन्यू कितने वाला, कितना होने वाला है, 3.02 लाख करोड़ रुपया, बराबर ना। अभी ये सब क्या है उसके बारे में देखते हैं। देखो ये रेवेन्यू रिसिप्ट, रेवेन्यू रिसिप्ट का पार्ट है और उसमें टैक्स रेवेन्यू, ये टैक्स रेवेन्यू में टोटल डायरेक्ट टैक्स के से जितना आने वाला है और टोटल इनडायरेक्ट टैक्स से जितना आने वाला है उसको बोलते हैं gross tax revenue. Total tax के माध्यम से जो भी आने वाला है उसको बोलते हैं ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू। और ये ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू में से अगर मैं फाइनेंस कमीशन के द्वारा स्टेट गवर्नमेंट, अभी टैक्स के माध्यम से सरकार के पास जितना भी पैसा आता है ना उसमें से सर, केंद्र सरकार को राज्य सरकार में देना पड़ता है फाइनेंस कमीशन के कहने पे, बराबर ना। तो फाइनेंस कमीशन ने फॉर एग्जांपल 41% बोला कि भाई आपके पास 100 रुपया अगर आया है टैक्स के माध्यम से ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू अगर आपका सौ रुपया हो तो उसमें से फोर्टी वन परसेंट कहाँ पे दे दो, स्टेट गवर्नमेंट को दे दो। तो अगर ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू में से मगर ये, ये जो स्टेट गवर्नमेंट को जो पैसा दिया गया उसको माइनस कर दे तो ये क्या होगा, नेट टैक्स रेवेन्यू। और ये नेट टैक्स रेवेन्यू कितना होने वाला है, थर्ट ट्वेंटी थ्री लाख करोड़ के आसपास होने वाला है, ऐसा एस्टिमेट किया जा रहा है, बराबर ना, राइट। तो ये ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू क्या है, नेट टैक्स रेवेन्यू क्या है, वो पता चला होगा। फिर ये नॉन टैक्स, नॉन टैक्स के माध्यम से कितना आने वाला है, non tax revenue three point zero two lakh crore रुपया आने वाला है, बराबर ना। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ओके राइट। अगर मैं कैपिटल रिसिप्ट की बात करें तो नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट से एटी फोर थाउजेंड करोड़ रुपया आने वाला है, बराबर ना, एटी फोर थाउजेंड करोड़ रुपया। और टोटल एक्सपेंडिचर, उसमें कैपिटल एक्सपेंडिचर भी आ गया और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर भी आ गया, बराबर ना। तो टोटल एक्सपेंडिचर कितना होने वाला है, forty five point zero three lakh crore rupees, बराबर ना, राइट। और कैपिटल एक्सपेंडिचर उसमें से कितना है, टेन लाख करोड़ रुपीज़, बराबर ना, टेन लाख करोड़ रुपीज़। और बाकी का रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कितना होगा, thirty five point zero two lakh crore rupees, बराबर ना, राइट। तो यहाँ पे ये क्या बोल रहा है कि टोटल एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर तो दोनों को मिला के टोटल एक्सपेंडिचर कितना होने वाला है, forty five point zero three lakh crore rupees, forty five point zero three lakh crore rupees, बराबर ना, <coughs> राइट। और उसमें से रे-, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है thirty five point zero two lakh crore rupees, thirty five point zero two lakh crore rupees revenue expenditure है, जिस, जिस जो मतलब कोई एसेट क्रिएट करके नहीं देने वाला है। और कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना है, टेन लाख करोड़ रुपीज़। कितना है friends capital expenditure, ten lakh crore rupees, बराबर ना, टेन लाख, राइट, ओके। तो ये ध्यान में रखना है, बराबर ना। और नॉन डेप्ट रिसिप्ट कितना होने वाला है, नॉन डेप्ट रिसिप्ट कैपिटल रिसिप्ट में नॉन डेप्ट रिसिप्ट कितना होने वाला है, एटी फोर थाउजेंड करोड़ रुपीज़ होने वाला है। कितना होने वाला है, एटी फोर थाउजेंड करोड़ रुपीज़, बराबर ना, एटी फोर थाउजेंड करोड़ रुपीज़, बराबर, राइट। तो यहाँ पे ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू, उसमें भी नेट टैक्स रेवेन्यू कितना होने वाला है, अगर स्टेट को देने के बाद माइन, अ, ट्वेंटी थ्री लाख करोड़ रुपीज़, बराबर ना, राइट। नॉन टैक्स रेवेन्यू कितना होने वाला है, तीन लाख करोड़ रुपीज़, बराबर ना। तो ये ट्वेंटी सिक्स लाख करोड़ रुपीज़ हो गया। और उसमें, अ, ये जो नॉन, नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट कितना होने वाला है, एटी फोर थाउजेंड, बराबर, मतलब अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी सेवन लाख करोड़ के रुपीज़ का हमारा इनकम होने वाला है। उसके सामने हमारा खर्चा कितना है, फोर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ का खर्चा है, बराबर, फोर्टी फाइव लाख करोड़ का खर्चा है, बराबर ना। तो ये जो बाकी का पैसा है वो कहाँ से लाएंगे, हम लोन से लाएंगे, डेप्ट के माध्यम से। और ये क्या दिखाती है, फिस्कल डेफिसिट दिखाती है, जो five point nine percent of G D P रहने वाली है, बराबर। अभी सब पूरा समझ में आ रहा है फ्रेंड्स, बराबर ना, राइट, ओके।
ओके, अभी उसके अंदर जो इंटरेस्ट पेमेंट है, बराबर ना, अभी ये हमने देखा कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में हमारा कितना खर्चा है, थर्टी फाइव लाख करोड़ रुपीस, बराबर। टोटल थर्टी फाइव लाख करोड़ रुपये हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का खर्चा है और, अ, टेन लाख करोड़ का हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर का खर्चा है, बराबर ना। तो ये थर्टी फाइव लाख करोड़ में से टेन लाख करोड़ तो है ना हमारा पिछले जो हमने लोन लिए हैं, बराबर ना, उसका इंटरेस्ट पेमेंट करने में ही चला जा रहा है, बराबर ना। तो टेन लाख करोड़ रुपीस, बराबर ना, राइट। तो अगर सरकार को रेवेन्यू डेफिसिट में से इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट में जाना है तो ये टेन लाख करोड़ रुपीस माइनस कर देगा। समझ में आया कि नहीं फ्रेंड्स, बराबर ना। ओके सॉरी, ओके, और ये टोटल ओके, अभी हम जितना भी पैसा लोन के माध्यम से अरेंज करने वाले हैं, बराबर ना, अ, जो डेप्ट रिसीप्ट वाले पोर्शन में आएगा कैपिटल, अ, रिसीप्ट के अंदर, बराबर ना, तो ये डेप्ट रिसीप्ट वाले पोर्शन में हम जितना भी पैसा अरेंज करने वाले हैं, कहाँ कहाँ से अरेंज करने वाले हैं, एक तो एक्सटर्नली, बराबर, और एक इंटरनली, बराबर। और इंटरनली हम कहाँ से अरेंज करने वाले हैं, तो एक तो नेशनल स्मॉल सेविंग फंड, ये जो पोस्ट ऑफिस वगैरह के अंदर, अ, ई पी एफ ओ के अंदर जो पैसा रहता है वो कहाँ पे जाता है, नेशनल स्मॉल सेविंग फंड। तो यहाँ से चार लाख करोड़ के आसपास यहाँ से पैसा अरेंज करने वाले हैं, बराबर ना। उसके अलावा मतलब ये लोगों का ही पैसा है, लोगों को वापस करना पड़ेगा। उसके अलावा जो स्टेट प्रोविडेंट फंड्स है, बराबर ना, वह वहाँ से लगभग ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ रुपीज़, बराबर, स्टेट प्रोविडेंट फंड से। और जो एक्सटर्नल है, मतलब एक्सटर्नल, अ, जो लोन लेने वाले हैं वो कितनी लोन लेने वाले हैं, ट्वेंटी टू थाउजेंड करोड़ रुपीज़ की, बराबर ना, ट्वेंटी टू थाउजेंड करोड़ रुपीज़ की, बराबर। तो यहाँ पे एक्सटर्नली हम इतना पैसा, अ, का लोन पे लेने वाले हैं, स्टेट प्रोविडेंट फंड से ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ रुपीज़ और नेशनल स्मॉल सेविंग फंड से फोर लाख करोड़ रुपीज़ हम, अ, लेने वाले हैं, बराबर ना, राइट, ओके। ये जो हमारा एक्सपेंडिचर और इनकम के बीच में जो मिसमैच है उसको मेंटेन करने के लिए, ओके। ओके फ्रेंड्स, तो आज को बजट पार्ट वन के अंदर आपको अच्छे से समझ में आया होगा। बजट का जो बाकी का पार्ट है, बराबर ना, वो हम पार्ट टू के अंदर अच्छे से समझेंगे, बराबर ना। Thank you friends, bye.